नमस्कार, मेरा नाम है पुष्पेंद्र चढ़ार और आप देख रहे हैं हमारा चैनल STUDY 16। STUDY 16 में आज हम बात करेंगे dr hari singh gour university के एंट्रेंस पेपर 2020 की, जो mcom का एंट्रेंस पेपर है पीजीईटी, जिसका कोड है पीजीईटी 209, टेस्ट कोड पीजीईटी 209। और यह 2021 की परीक्षाओं में और आगे की परीक्षाओं में आने की संभावनाएँ रहती हैं इसमें से कुछ प्रश्नों की। तो हम देखते हैं कि दो हज़ार बीस, बीस में mcom का एंट्रेंस पेपर किस प्रकार का था। तो हम पहले पार्ट में 50 क्वेश्चन देखेंगे और इसके अगले पार्ट में हम 50 क्वेश्चन और देखेंगे। mcom 2020 के एंट्रेंस पेपर को हम दो पार्टों में देखेंगे और इसकी बाद में मैंने आंसर शीट भी दी है, तो प्लीज़ पूरा वीडियो देखिएगा। और अ-, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न क्या कहता है। पहला प्रश्न, प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस कोष का उपयोग नहीं माना जाता। Which of the following is not treated as application of fund. लाभांश का नगद भुगतान, भुगतान, cash payment of dividend, loss from operation यानी परिचालन से हानि, रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर्स यानी ऋण पत्रों का नगद में शोधन, और cash sales of fixed asset, assets स्थायी संपत्तियों का नगद विक्रय। तो कौन कोष का उपयोग नहीं माना जाता है? तो वह है स्थायी संपत्तियों का नगद विक्रय, cash sales of fix assets. अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, सरकारी प्रतिभूतियों के ब्याज का सकलीकरण यानी grossing up of interest of government securities. Option A किया जाता है, नहीं किया जाता है, कर मुक्त होता है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या है? नहीं किया जाता है, not to be done, not to be done, done नहीं किया जाता है। सरकारी प्रतिभूतियों के ब्याज का सकलीकरण नहीं किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किसकी गणना रेखा चित्र की सहायता से नहीं की जा सकती है? Which of the following can not be calculate by graphical method? Mean, median, mode और चतुर्थक यानी क्वार्टाइल। तो किसकी गणना नहीं की जा सकती है? तो वह माध्य की रेखा चित्र की सहायता से। अगला प्रश्न देखेंगे, स्कंध के बारे में लागू नहीं होता है। Not applicable on stock. Stock के बारे में लागू नहीं होता है। स्टॉक को हिंदी में स्कंध बोलते हैं। अंकित मूल्य होना चाहिए, पूर्ण रूप से चुकता होना चाहिए। Stock holder is not a member of company. स्कंधधारी कंपनी का सदस्य नहीं होता है। कंपनी के निर्माण के प्रारंभ में निर्गमन नहीं होता है। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है ए, यानी अंकित मूल्य होना चाहिए। स्कंद के बारे में क्या लागू नहीं होता? अंकित मूल्य होना चाहिए। Face value printed price must, और बाकी तीनों होनी चाहिए। Fully paid up must, stock holder is not a member of company, not issue at the commencement of the company formation. अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, अंगूरी लता संप्रेषण को कहते हैं। Grapevine communication is called. Informal communication यानी अनौपचारिक संप्रेषण, अफवाह है या फिर रूमर, अपुष्ट समाचार यानी unconfirmed news, all of these. तो इसका आंसर क्या है फाइव का? तो फाइव का आंसर है ऑल ऑफ दीज, सभी को संप्रेषण कहते हैं, अंगूरी लता संप्रेषण कहते हैं, यानी grapevine communication is called all of these. अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, करारोपण के माध्यम से राजस्व प्राप्त करने का संबंध किस नीति से है? Which policy is concerned with rising revenue through taxation? मौद्रिक नीति, राजकोषीय नीति, रोकड़ नीति, इनमें से कोई नहीं, नॉन ऑफ दीज. तो इसका आंसर क्या है? राजकोषीय नीति या फिर फिस्कल पॉलिसी। करारोपण के माध्यम से राजस्व प्राप्त करने का संबंध राजकोषीय नीति है, मतलब करारोपण के माध्यम से राजकोषीय नीति का संबंध है। अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है, कौन पूंजी संरचना विश्लेषण की तकनीक नहीं है? Which is not the technique of capital structure analysis. समता पर व्यापार, पूंजी मिलान, पूंजी बजट, पूंजी की लागत। तो इसका आंसर क्या है? सेवन क्वेश्चन, सेवन वे क्वेश्चन का आंसर क्या है? कैपिटल बजटिंग यानी पूंजी budget, budgeting, capital budget, budgeting. अगला प्रश्न देखते हैं, एक व्यक्ति जो किसी गत वर्ष में निवासी है अगले गत वर्ष में होगा। An individual who is resident in any previous year in the next previous year he shall be असाधारण निवासी यानी non ordinary नरली residence, non resident, resident, any one out of these above three, उपर्युक्त तीनों में से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या है? डी, उपर्युक्त तीनों में से कोई नहीं। और पेपर के हर पेज पर कोड दिया रहेगा पी जी ई टी दो सौ नौ, आर बाईस पी जी ई टी दो सौ नौ। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, समेकित चिट्टे कंपनी की संपत्तियों एवं बाह्य संपत्तियों बाह्य दायित्वों को दर्शाया जाता है। सूत्रधारी, सहायक, दोनों ए एवं बी और इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है सी, सूत्रधारी एवं सहायक। इन कंसोलिडेटेड फंड यानी समेकित चिट्टे। Sheet the assets and external liabilities liabilities of dash dash company are shown, holding और सब्सिडरी। तो इसका आंसर है ए एंड बी दोनों। अगला प्रश्न देखते हैं, गैर समग्र पद्धति के अंतर्गत जो खाता बही बही खाता रखी जाती है उन्हें के रूप में जाना जाता है। Under the non integral system the separate ledger are maintained, they are as known as. तो इसका आंसर क्या है? कास्ट लेजर यानी लागत खाता बही और फाइनेंशियल लेजर, यानी वित्तीय खाता बही और जनरल लेजर यानी सामान्य खाता बही। तो D both A and B. तो इसका आंसर क्या है? डी। इसका आंसर है डी, ए और बी। अगला प्रश्न देखते हैं, चक्रीय परीक्षण को संतुष्ट करता है। Circular test is satisfied by. तो इसका आंसर क्या है? पासे सूचकांक यानी पासे इंडेक्स, लेस्पियर सूचकांक और फिशर इंडेक्स और इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या है? ग्यारह का इनमें से कोई नहीं, नॉन ऑफ दीज. अगला प्रश्न देखते हैं, यदि सौ रुपये वाले आठ प्रतिशत ऋण पत्रों की निर्गमन लागत चार प्रतिशत हो तो ऋण पूंजी की लागत क्या होगी? लागत होगी cost of eight percent debentures of rupee one hundred each is four percent then cost of डेब्ट capital will be. तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा एट दशमलव थ्री थ्री परसेंट लागत होगी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी गुणवत्ता नियंत्रण की तकनीक है? Which of the following is a technique of quality control? निरीक्षण, एबीसी विश्लेषण यानी एबीसी एनालिसिस और इंटरनल ऑडिट और एक्सटर्नल ऑडिट। तो इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर है इंस्पेक्शन यानी निरीक्षण। अगला प्रश्न देखते हैं, आकस्मिक असंभवता उत्पन्न हो जाने पर अनुबंध होता है। व्हेन क्योजल क्योजल इम्पॉसिबिलिटी यानी आकस्मिक और एरिजन कॉन्ट्रैक्ट बिकम्स व्यर्थ यानी void, voidable, illegal and impossible. तो इसका आंसर क्या है? तो यह होता है वॉइड यानी मान्य होता है, मतलब वॉइड मतलब मान्य नहीं होता है, शून्य होता है।
अगला प्रश्न देखते हैं, निस्तारक की नियुक्ति की सूचना देनी पड़ती है। Information of appointment liquidator should be now given to tribunal, central government को, रजिस्ट्रार को, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को। तो इसका आंसर क्या है? रजिस्ट्रार को। निस्तारक की नियुक्ति की सूचना रजिस्ट्रार को देनी पड़ती है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, वास्तविक लाभांश दर अठारह प्रतिशत, सामान्य प्रत्यय दर दस प्रतिशत, अंकित मूल्य दस रुपये प्रति अंश तथा प्रदत्त मूल्य आठ रुपये प्रति अंश है, तो एक अंश का मूल्य क्या होगा? तो एक अंश का मूल्य क्या होगा? अठारह दशमलव बीस रुपये और फाइव दशमलव छप्पन रुपये और चौदह दशमलव चालीस रुपये और सोलह दशमलव साठ रुपये। तो इसका आंसर क्या है? चौदह दशमलव चालीस रुपये एक अंश का मूल्य होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्रय प्रतिफल का शुद्ध संपत्तियों पर अधिक्य कहलाता है। The excess of purchase consideration over net assets is called goodwill, capital reserve, minority minority interest यानी अल्पमत हित, नॉन ऑफ दीज. तो इसका क्या आंसर है? इसका है ख्याति यानी गुडविल, साख। क्रय प्रतिफल का शुद्ध संपत्तियों पर अधिक्य कहलाता है क्या? गुडविल। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, how many form of a body language, शारीरिक भाषा के कितने प्रारूप होते हैं? तो कितने प्रारूप होते हैं? एक, दो, तीन, एक, तीन, पाँच, सात। तो इसका आंसर क्या है? सात। सेवन फॉर्म होते हैं बॉडी लैंग्वेज के। अगला प्रश्न देखते हैं, उपभोक्ता के प्रमुख अधिकारों में शामिल नहीं है। Main rights of consumer does not include. सूचना पाने की उपभोक्ता के प्रमुख अधिकारों में कौन सा अधिकार शामिल नहीं है? सूचना पाने का अधिकार, सुरक्षा का अधिकार, चयन का अधिकार, इनमें से कोई नहीं। तो इसका क्या आंसर होगा? इसका आंसर होगा इनमें से कोई नहीं, यानी नॉन ऑफ दीज. 2005 के अधिनियम द्वारा, सूचना के अधिकार अधिनियम द्वारा यह प्रावधान किया गया कि उप सॉरी उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के द्वारा उसके पास सूचना का अधिकार, सुरक्षा का अधिकार और चयन का अधिकार होगा और सूचना पाने का अधिकार 2005 के अधिनियम द्वारा दिया गया।
अगला प्रश्न देखते हैं, सांख्यिकी माध्य जो चरम मानों से प्रभावित नहीं होता है। स्टैटिस्टिकल मीन यानी सांख्यिकी माध्य which is not affected by extreme value is समांतर माध्य, medium, harmonic mean, geometric mean यानी गुणोत्तर माध्य। तो इसका आंसर क्या है? मीडियन यानी मध्य का। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, व्यवसाय में किए गए प्रारंभिक व्ययों की कटौती दी जाएगी। Deduction of preliminary expenditure incurred in business shall be allowed in दस समान किस्तों में, ten equal instalment, five equal instalment, whole amount in first year, none of these. तो इसका क्या आंसर है? तो इसका आंसर है पाँच समान किस्तों में व्यवसाय में किए गए प्रारंभिक व्ययों की कटौती पाँच समान किस्तों में की जाएगी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, अंशों अथवा ऋण पत्रों के निर्गमन पर दिया गया बट्टा दर्शाया जाता है। Discount allowed on the issue of share और debenture is shown in profit and loss account में यानी खाते में, profit and loss appropriation account में, assets side of balance sheet में यानी चिट्ठे के संपत्ति पक्ष में, liability side of balance sheet यानी चिट्ठे के दायित्व पक्ष में। तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर है assets side and balance sheet. चिट्ठे का मतलब क्या होता है? सीट, संपत्ति पक्ष में, के संपत्ति पक्ष में। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, विघटन व्ययों को निम्न में से किसमें डेबिट नाम किया जाता है, डेबिट किया जाता है? Record of payment of dissolution expenses is made in the debit side of capital account, realisation account, realisation account and revaluation account, none of these. तो इसका आंसर क्या है ट्वेंटी थ्री का? तो इसका आंसर है वसूली खाते में, रियलाइजेशन अकाउंट में।
अगला प्रश्न देखते हैं, यदि मध्य का पंद्रह और भूयिष्ठक यष्ठक तेरह हो तो समांतर माध्य होगा। As median is if median is fifteen and mode is thirteen then arithmetic mean will be, यानी कि समांतर माध्य क्या है इसका, तो इसका समांतर माध्य होगा सोलह। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? The five the planning commission यानी योजना आयोग, the planning commission was set up in India in the year 1950। कब? 15 मार्च। और उसके स्थान पर आज कौन सा आया है? NITI Aayog, national institution of for transforming India, transforming India. अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि बैंक खातों में मुद्रा जमा करना यानी depositing money in bank account is a गिरवी का अनुबंध, निक्षेप का अनुबंध, गारंटी का अनुबंध और इनमें से कोई नहीं, none of these. Control of pledge यानी अनु गिरवी का अनुबंध, contract of bailment, sorry contract of pledge, contract of guarantee, none of these. तो इसका आंसर क्या है? नॉन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न देखते हैं, सेल्फ प्रवीणन कौन जारी करता है यानी self prospectus, self prospectus can be issued by scheduled bank, financial institution, public sector bank, all of these. तो इसका आंसर क्या है? ऑल ऑफ दीज. अनुसूचित बैंक, वित्तीय संस्थाएँ, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक सेल्फ प्रवीणन जारी कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, यदि स्थिर लागत शून्य हो तो परिचालन उत्तोलक यानी लीवरेज होगा। If fixed cost are zero then operating leverage leverage will be one, minus one, zero और ये। तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर है एक।
अंशों के हरण पर अंश पूंजी लेखा डेबिट नाम होगा। When share are forfeited forfeited the shares capital account shall be debited by. अंशों के अंकित मूल्य से, मांगी गई राशि से, चुकता की गई राशि से, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर है कॉलेड अप अमाउंट, यानी मांगी गई राशि से। अगला प्रश्न देखते हैं। अप्राप्त किराए की रकम को निम्न में से घटाया जाएगा, यानी unrealised rent shall be deducted from the following: from net annual value, from annual value, from gross gross annual value and none of these. तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर है gross from gross annual value, यानी सकल वार्षिक मूल्य में से। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है, इनमें से कौन विनिमय माध्य विलेख नहीं है? Which of the following is not negotiable instrument, यानी परक्राम्य लिखत। बिल ऑफ एक्सचेंज यानी विनिमय पत्र, इसी पत्र नहीं, विनिमय पत्र, चेक, हुंडी एंड प्रोमिसरी नोट यानी प्रतिज्ञा पत्र। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है हुंडी। तो हुंडी नहीं है परक्राम्य लिखित, यानी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट क्या नहीं है? हुंडी। चेक, विनिमय पत्र और प्रोमिसरी नोट यह नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट विलेख हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। सीमित दायित्व साझेदारी अधिनियम डैश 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 में बना था। Limited liability act was enacted in the year, तो कब बना था? 2005, 2006, 2007, 2008। तो कब बना था? 2008। अगला प्रश्न देखते हैं। यदि काल श्रेणी जिसमें अनेक वर्षों के वार्षिक समंक दिए हों खाली स्थान पर विचार नहीं किया जा सकता है। In the a time series if annual data is given over many years then dash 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 could not be considered. मौसमी विचरण यानी सेशनल वेरिएशन, सेकुलर ट्रेंड और साइक्लिकल वेरिएशन और इरेगुलर फ्लक्शन फ्लक्शन। तो इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर है मौसमी विचरण यानी सेशनल वेरिएशन। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि विभाजन योग्य लाभ में शामिल नहीं है। Divisible profit do not include balance of profit and loss यानी लाभ हानि खाते का शेष, कैपिटल प्रॉफिट यानी पूंजी लाभ, पोस्ट इनकॉर्पोरेशन प्रॉफिट यानी समामेलन के पश्चात का लाभ और प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन प्रॉफिट यानी समामेलन के पूर्व का लाभ। तो इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर है ए यानी एक एवं दो एवं चार यानी पूंजी लाभ और समामेलन के पूर्व लाभ, यह विभाजन योग्य लाभ में शामिल नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, लॉटरी से आय पर उद्गम स्थान पर कर कटौती की दर है। Rate of deduction of tax as secure on income from lottery is तो forty percent, thirty percent, thirteen दशमलव nine percent and forty point nine percent. तो इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर है बी यानी थर्टी परसेंट। लॉटरी से आय पर उद्गम स्थान पर कर कटौती की दर थर्टी परसेंट। अगला प्रश्न देखते हैं। एक सरकारी कर्मचारी को प्राप्त मनोरंजन भत्ते की कटौती की अधिकतम रकम है। The maximum amount for deduction of entertainment allowance to government employee is five thousand seven five hundred seven thousand five hundred यानी वेतन का एक बटे पाँच यानी वेतन का बीस परसेंट बिल्कुल नहीं। तो इसका आंसर क्या है? फाइव थाउजेंड यानी पाँच हज़ार।
अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, अंशों के मिश्रण या समेकन से आशय। कंसोलिडेशन ऑफ शेयर्स मीन कम अंकित कम अंकित मूल्यों के अंशों को अधिक मूल्यों के अंशों में बदलना। Conversion of low face value share into high face value share. अंक, अधिक अंकित मूल्यों के अंशों को कम अंकित मूल्यों के अंशों में बदलना, यानी conversion of high face value shares into low face value shares. पूर्वाधिकार अंशों को समता अंशों में बदलना, conversion of preference share into equity shares. उपरोक्त में से कोई नहीं, नॉन ऑफ दी एबव. तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर है A, conversion of low face value shares into high face value share. कम अंकित मूल्यों के अंशों को अधिक अंकित मूल्यों के अंशों में बदलना। अगला प्रश्न देखते हैं कि सह संबंध गुणांक की प्रमाण त्रुटि है। तो A A plus R square बटे N one plus R square बटे alpha N one minus R square बटे अल्फा एन और one plus sorry one minus R square बटे एन। तो इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर है सी, यानी वन माइनस आर स्क्वायर बटे अल्फा एन। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, बोनस अंशों के समर्पण, बोनस अंशों के निर्गमन से हानि होती है। Disadvantage of the issue of bonus share, ख्याति में कमी, अंशधारियों में असंतोष, बाजार अंशों के बाजार मूल्य में कमी, उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर क्या है? डी, उपरोक्त सभी, all of the above. Decrease in goodwill, dissatisfaction in share holders, decrease in market value of shares, all of the above. तो इसका आंसर क्या है? ऑल ऑफ दी एबव. अगला प्रश्न देखते हैं, चाय के उत्पादन से आय का निम्नलिखित प्रतिशत भाग व्यापार अथवा पेशे लाभ शीर्षक के अंतर्गत कर योग्य है। Following percentage of income from tea production shall be taxable under the head profit of business और प्रोफेशन। तो इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर है फोर्टी परसेंट।
अगला प्रश्न देखते हैं, सहसंबंध ऋणात्मक होगा यदि x के मान में वृद्धि होने पर y के मान में भी वृद्धि हो, y का मान अपरिवर्तित हो रहे, y के मान में कमी रहे, इनमें से कोई नहीं। Circulation will be negative if sorry correlation will be negative if with an increase in the value of x there is also increase in the value of y, the value of x remain unchanged, the value of y decrease. तो इसका आंसर क्या है? The value of y decrease, y के मान में कमी हो तभी x के मान में वृद्धि होगी। अगला प्रश्न देखते हैं, पूंजी लागत की अवधारणा का खाली स्थान में प्रयोग होता है। The concept of cost capital is used in capital structure decision, investment decision, project evaluation. यानी पूंजी संरचना निर्माण, विनियोग निर्णयन, परियोजना मूल्यांकन, उपर्युक्त सभी। तो इसका आंसर क्या है? उपर्युक्त सभी, all of the above, all of these. अगला प्रश्न देखते हैं, उत्तरदायित्व, उत्तरदायित्व लेखांकन में निम्न में से कौन सा केंद्र नहीं होता है? Which of the following centre does not exist in responsibility accounting? Sales centre यानी बिक्री केंद्र, प्रॉफिट सेंटर, एक्सपेंडिचर सेंटर और इन्वेस्टमेंट सेंटर। तो इसका क्या आंसर है? बिक्री केंद्र। उत्तरदायित्व लेखांकन में निम्न में से कौन सा केंद्र नहीं होता है? वह होता है सेल्स सेंटर नहीं होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, स्वामी या साझेदार द्वारा आहरण खाली स्थान क्रिया से रोहण रोकड़ का प्रभाव है। ड्रॉविंग्स बाय प्रोप्रिएटर और partner is cash flow from dash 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 activity, यानी संचालन यानी ऑपरेटिंग, विनियोजन, इन्वेस्टिंग, फाइनेंसिंग, नॉन फाइनेंसिंग यानी गैर वित्तीय। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है वित्तीय यानी फाइनेंसिंग।
अगला प्रश्न देखते हैं, बी सूची के धनदाता हैं यानी contributors of list B is, यानी वर्तमान अंशधारी यानी existing share holder, post share holder, both A and B और D none of the these. तो इसका आंसर क्या है? भूतपूर्व अंशधारी, पोस्ट शेयर होल्डर्स। अगला प्रश्न देखते हैं, सीमित रेखांकन में लिखा होता है बैंक का नाम यानी in restrictive crossing dash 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 is written, name of bank, name of creditor, name of drawer, amount. तो इसका आंसर क्या है? लेनदार का नाम यानी नेम ऑफ क्रेडिटर। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, एक अंश एक सूत्रधारी कंपनी वह है जिसके पास दूसरी कंपनी के अंशों की संख्या हो। A holding company is one which has following number of share और ऑफ अदर कंपनीज। पचास प्रतिशत से अधिक, चालीस मतलब पैंतालीस प्रतिशत से अधिक, तैंतीस प्रतिशत से अधिक, पच्चीस प्रतिशत से अधिक। तो इसका आंसर क्या है? पचास प्रतिशत से अधिक। एक सूत्रधारी कंपनी वह है जिसके पास दूसरी कंपनी के अंशों की पचास प्रतिशत से अधिक संख्या हो। अगला प्रश्न देखते हैं, एक व्यक्ति का नियंत्रण सर्वोत्तम है, यह कथन किसका है? One man control is the best, this statement is by. तो यह किसका स्टेटमेंट है? हैने, किम्बॉल एवं Kimball, William R Bassett, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या है? William R Bassett. One man control is the best. अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, संभावनाएँ एवं चुनौतियाँ संबंधित हैं, किससे संबंधित हैं? Opportunities and threats are related to external environment, internal environment, micro environment, none of these. तो इसका क्या आंसर है? बाह्य पर्यावरण यानी internal sorry external external environment.
अगला प्रश्न देखते हैं, एक व्यक्ति की कुल आय का निर्धारण होने का आधार है। The basis of determination of total income of a person is. Bharat में उसकी नागरिकता, भारत में उसकी निवासीय स्थिति, सी दोनों, ए व बी, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या है? बी, भारत में उसकी निवासीय स्थिति, भारत में उसकी निवासीय स्थिति। His residental residential status of status in India. अगला प्रश्न देखते हैं, ये आज के इस पार्ट का आखिरी प्रश्न है। फर्नीचर, पुराने फर्नीचर के विक्रय पर हानि को खाली स्थान खाते में डेबिट करेंगे। The loss on sale of old furniture is debited to dash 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 account. लाभ हानि, फर्नीचर, ह्रास, व्यापार। तो इसका क्या आंसर है? लाभ, प्रॉफिट एंड लॉस। और इसके बाद हम आपको आंसर शीट दिखाएंगे कि किस प्रकार के आंसर थे। तो आप चाहें तो इस आंसर शीट का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और स्क्रीनशॉट लेकर के आप अपने मोबाइल में या फिर कंप्यूटर लैपटॉप में सेव करके मेरे इन आंसरों को मिला सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।